हम बुरे अगर तो बुरे तुम तो अच्छे को सताते हो क्यों?
हेलो गाइज, मैं हूं अमित और अभी जो आपने शुरू में वीडियो देख लिया है, आज मैं इसी ब्लैक स्क्रीन लिरिक्स का ट्यूटोरियल देने वाला हूं, जो कि इस वीडियो को हम Alightmotion में नहीं बनाएंगे बल्कि कोई और ऐप है जिसमें बनाएंगे। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इस तरह का एनिमेशन तो Alightmotion में बनाते हैं, पर ये नया ऐप कौन सा आ गया। तो मैं बता दूं कि Alightmotion का ही मोड वर्जन है जिसका नाम है aftermotion, उसमें ये लिरिक्स बनती है, जो कि ए एम लिरिक्स वाले भाई ने इस तरह की वीडियो बनाए थे। तो मैं सोच रहा था कि इसका ट्यूटोरियल ना लाऊंगा क्योंकि ये सारा aftermotion पर अब भाई बनाने लगे हैं, तो Alightmotion में ये सब इफेक्ट है नहीं उतना। तो इसके चलते मैं जो भी ट्यूटोरियल लाऊंगा सो Alightmotion से ही, क्योंकि मेरे जो सब्सक्राइबर है सो Alightmotion पर है। पर इंस्टा रिप्लाई जब किया तो इस वीडियो के लिए जो अभी आपने शुरू में देख लिया वो भर भर के भेजा गया था कि भाई इसका ट्यूटोरियल बता दो, तो मेरे से रहा नहीं गया। मैंने सोचा कि अब ट्यूटोरियल लाना ही पड़ेगा, जो भी हो aftermotion भी बनाएंगे और Alightmotion भी बनाएंगे। तो मैंने ए एम लिरिक्स वाले भाई से पूछा कि भाई आ, जो इफेक्ट यूज किए हो वो हमें बता सकते हो। तो भाई ने बोला ठीक है मैं बता दे रहा हूँ, जितना भी इफेक्ट इसमें यूज है सब ए एम लिरिक्स वाले भाई ने बताया है, तो उनका दिल से शुक्रिया, धन्यवाद। और अभी आप सबको मैं सिखाऊंगा कि किस प्रकार से करना है, क्योंकि aftermotion मैं फर्स्ट टाइम यूज कर रहा हूँ, इससे पहले एक भी ट्यूटोरियल मैंने नहीं बताया था aftermotion पे। तो ध्यान से देखिए कैसे क्या करना है। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो के लिए लाइक नहीं किया है, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने को अच्छा लगता है, ख़राब लगता है, नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिएगा। और आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। ना कोई भूत ना कोई आत्मा, आप देखते रहिएगा हमेशा technical Mahatma. सो गाइस, वीडियो बनाने के लिए आ गया हूँ मोबाइल स्क्रीन पे। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल इजी है, वैसे ही जैसे Alightmotion में बनाते थे। तो यहाँ पे देख सकते हो Alightmotion के बगल में अभी आपको देखने को मिल रहा होगा aftermotion Z करके। ये ऐप आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगा, मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, मैं वेबसाइट पे अपलोड कर दिया हूँ, यहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो मेरे TELEGRAM चैनल जा सकते हो, जो कि आपको वहाँ पे पिन मिलेगा। इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा और इसे इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करना है, जो कि मोड किया वो सब बताएगा। तो यहाँ पे क्लोज कर देना और कुछ नहीं करना। इसमें अकाउंट क्रिएट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसमें PRESET भी ऐड हो जाता है और XML भी ऐड हो जाता है, इंपोर्ट भी हो जाता है, जो भी है सो आप देख लेना। यहाँ पे जैसे XML करते हैं तो टेम्पलेट के ऑप्शन पे जाके नेट ऑन रखना, अपलोड का ऑप्शन है, अपलोड कर सकते हो। अब यहाँ पे सिंपल क्या करना है, जो मैं प्रोजेक्ट दूंगा सो ये वाला प्रोजेक्ट होगा, ये अभी मैंने पूरा कर दिया है। और इसमें कैसे कैसे एनिमेशन दिया है सो मैं सिर्फ एक लिरिक्स में बताऊंगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है ये सब एनिमेशन, देख सकते हो इस प्रकार से है। और एक एक करके किया है, भाई के जैसे करने की कोशिश की, भाई ने सिर्फ एनिमेशन बताया था, ट्रांजिशन इधर उधर करने का मैंने खुद किया था। तो ये सब इस प्रकार से आप मतलब देख के कर लेना, एक एक कॉपी करके, सब में अलग अलग ट्रांजिशन है, मैं सबको नहीं बताऊंगा, सिर्फ एक एनिमेशन जो मेन एनिमेशन बीच में कैसे होता है वो सब बताऊंगा। तो जैसे मैं प्लस पे टैप करता हूँ नाइन इस टू सिक्सटीन में, ये सब रेशियो सेलेक्ट करके क्रिएट पे टैप करना है।
अब आपको एक साउंड चाहिए, जिस साउंड के लिए वीडियो बनाओगे तो ऑडियो से ले सकते हो, नहीं तो मीडिया में वही प्रोसेस है सेम। तो यहाँ से हम Alightmotion Alightmotion file में बनता है, पता नहीं क्या, देखते हैं इसमें। हाँ इसी में आ जाता है, Alightmotion में ही आता है, देख लो। मतलब इससे भी करो एक्सपोर्ट तो Alightmotion में ही आएगा, उससे भी करो तो Alightmotion में ही। तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर लेते हैं और वीडियो को यहाँ से डिलीट कर देते हैं। साउंड आ गया। अब हम जो साउंड का लिरिक्स होगा जहाँ भी होगा जैसे भी आप एक एक करके लिख लेना, मैं बीच का बता रहा हूँ जो कि तीन सेकेंड से पक्का स्टार्ट होगा। यहाँ से एक आ, मतलब वर्ड और दूसरा स्टार्ट ख़त्म होगा ये यहाँ पे तीन सत्रह पे। तो इसी के बीच में मैं जो टेक्स्ट लिखने वाला हूँ उसी पे बताऊँगा। तो प्लस पे टैप करते हैं, टेक्स्ट पे चलते हैं और जो भी लिखोगे कैप्स लॉक कर देना और यहाँ से लिखते हैं बुरे, इस प्रकार से बीच में वर्ड आता है तो यहाँ पे अलाइन कर लेते हैं। और फॉन्ट इसका रोबोटो ब्लैक जो कि Alightmotion में ही, मतलब aftermotion इसी में बी पे टैप करोगे, यहाँ पे ऑल करते हो और सर्च कर लेना रोबोटो ब्लैक तो मिल जाएगा। ऐड भी कर सकते हो इसमें फॉन्ट अपना, तो वो देख लेना। इसके बाद इसका कलर ब्लैक रख सकते हो या वाइट भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। यहाँ पे साइज़ इसका छत्तीस रख लेते हैं, उसके बाद ओके करते हैं। ओके करने के बाद यहाँ पे हम इसे कट करते हैं ऐसे करके। जब इतना हो जाता है, अब यहाँ पे हम जो इफेक्ट ऐड करने वाले हैं उसे ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो आपको एडिट टेक्स्ट पे आना है, ये जो ग्रीन डॉट है इसको ऐसे करके पूरा यहाँ तक खींच लेना, ऐसे पूरा कर लेते हो, ओके करना। उसके बाद इफेक्ट में आना है, ऐड इफेक्ट में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले टेक्स्ट में टेक्स्ट स्पेसिंग, तो ये टेक्स्ट स्पेसिंग है, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और स्टैंडर्ड पे टैप करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे सेंटर में आ जाएंगे, इतना पे एक की लगा देंगे जीरो पे, और इसके बाद स्टार्टिंग में आएंगे, यहाँ पे आपको कर लेना है स्टार्टिंग का की 120 ऐसे करके, जो कि यहाँ पे आपको बहुत बड़ा जूम होता हुआ नजर आएगा। जो बड़ा टेक्स्ट होगा उस प्रकार से जूम होकर ऐसे सिकुड़ेगा। तो ये जब इतना हो जाता है, इसमें कर्व देना है, तो कर्व में आपको ये थर्ड वाला सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद बैक करेंगे और बैक करने के बाद अब आपको दूसरा जो मेन इफेक्ट है जो उसमें लाइटिंग आती है उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आ, स्मोक पार्टिकल नाम का है वो ऐड करना है, जो कि प्रोसीजरल में शायद दिखता है, अभी मेरे को पता नहीं, देख सकते हो बिल्कुल नया नया इफेक्ट इतना ज़्यादा है जो देखने में अच्छा लगता है। शायद इसमें नहीं है ये इफेक्ट, तो हम यहाँ पे बैक करते हैं क्योंकि मुझे पता नहीं कि कौन सा इफेक्ट कहाँ पे है। मैं डायरेक्ट सर्च कर लेता हूँ स्मोक करके, तो स्मोक सर्च करोगे तो ये आ जाएगा स्मोक पार्टिकल, इसको सेलेक्ट करते हैं और स्टैंडर्ड पे टैप करना है। अब आपको देख सकते हो पूरा वाइट जो था सो गायब हो गया। अब यहाँ पे जैसे जैसे मैं ऐड कर रहा हूँ वो ध्यान दीजिएगा, ये कलर वीजी में यहाँ पे आपको ब्लैक रखना है और सेकेंड में जो भी कलर देना है वो दे देना। तो मैंने येलो दिया था, इसको डार्क कर देते हैं। उसके बाद नीचे जाओगे तो प्रोग्रेस जो आ रहा है इसमें आपको की लगाने, प्रोग्रेस में आना है। इसके लास्ट में एक की जितना हंड्रेड उतना पे एक की लगा देंगे। स्टार्टिंग में आएंगे और यहाँ पे इसको 500 कर लेंगे, तो यहाँ से 500 रख लेते हैं, ओके करेंगे। इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद जब इतना हो जाए स्केल जो है उसको 25 कर लेंगे, तो यहाँ से बहुत ज़्यादा है, स्केल को 25 इस प्रकार से आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ब्राइटनेस जो है इसको 300 कर लेना है, पूरा फुल कर लेना है ऐसे।
और भी चमक आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पे जब इतना हो जाए तो अल्फ़ा जो है इतना ही रहने दीजिएगा। रोटेशन को 115 कर लेना है इससे, ओके। और यहाँ पे नॉर्मल है, नॉर्मल ही रख लेना है। उसके बाद ओके करेंगे। दूसरा हो गया। तीसरा इफेक्ट जो है सो ऐड इफेक्ट में आपको ब्राइटनेस देखने को मिलेगा कलर एंड लाइट में, जो कि ये वाला सेलेक्ट करते हैं, प्लस करते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसको ऑन करेंगे, इसको प्लस तीस कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे कंट्रास्ट को 225 प्लस में ही रखना है। इस प्रकार से आपको सिर्फ हल्का हल्का आप देखने को मिलेगा। जब इतना हो जाए, अब आगे का जो इफेक्ट है सो यहाँ पे देखने को मिलेगा सिंपल स्टार फील्ड, जो कि प्रोसीड्यूरल में ही, तो ये तो आ, उसमें भी था, तो बिल्कुल सिंपल है, जो कि procedural star simple star field ये रहा। इसको सिलेक्ट करते हैं, प्लस करना है स्टैंडर्ड, उसके बाद इसको ऑन करते हैं और इसमें सिर्फ आपको साइज को चेंज करना है। साइज चेंज करके 1.5 रख लेना और उसके बाद यहाँ पे बाकी इसको अमाउंट को पूरा फुल कर लेना और ब्राइटनेस को यहाँ से बढ़ा लेना है, शायद ब्राइटनेस को 5 कर लेना, तो यहाँ से 5 रखते हैं। अब देखिएगा आपको हल्का हल्का और स्क्रीन ही रखिएगा। जब इतना हो जाए तो ये सब आपका कंप्लीट हुआ। अब आगे का जो इफेक्ट है सो ऐड करना है, जो कि ट्रांजिशन के लिए, तो यहाँ पे उस उछलता हुआ नज़र आ रहा था, उसके लिए ऐड इफेक्ट में मूव एंड ट्रांसफॉर्म में देखने को मिलेगा ऑसिलेट, इसको सिलेक्ट करना है, प्लस करना है स्टैंडर्ड। उसके बाद इसको ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद एंगल को 90 डिग्री रख लेंगे। उसके बाद ये तो जीरो हो गया, 90 रखना है तो यहाँ से 90 रखते हैं। उसके बाद फ्रीक्वेंसी में आएंगे और फ्रीक्वेंसी के स्टार्टिंग में आ जाते हैं। स्टार्टिंग में ही प्लस कर देंगे 2 पे, इसके एंड में चलेंगे और इसको 1 कर देना, तो 1 करते हैं, ओके। जब इतना हो जाए, अब आपको मैग्नीट्यूड इसको 25 ही रखिएगा। तो यहाँ पे ये फर्स्ट ऊपर का एनिमेशन जो है कुछ इस प्रकार से ऐसे आता हुआ नज़र आएगा जंप करके। तो ये जब इतना हो जाता है, अब इसको ऑफ कर देंगे। अब आपको क्या करना है, सो इसका एक डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट कर लेते हो नीचे वाला डुप्लीकेट होगा, चाहे ऊपर वाला, किसी को भी ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, सब तो एक ही है। बस नीचे वाले को अब सिलेक्ट करना होगा। इसको सिलेक्ट करते हैं, इफेक्ट में चलते हैं और अब यहाँ से इफेक्ट ऐड करना है। आप चाहो तो इसको ऑफ कर सकते हो, जो सिंपल स्टार फील्ड है इससे कोई मतलब नहीं रहेगा। और यहाँ पे अगला जो इफेक्ट ऐड करना है सो आपको ग्लो रिबन करके, तो डायरेक्ट सर्च कर लेते हैं, इसमें मैंने इफेक्ट नहीं देखा कहाँ कहाँ क्या रहता है। तो ग्लो रिबन करके ये जो आ रहा है ग्लो रिबन प्लस, इसको सिलेक्ट करना है और प्लस करना है स्टैंडर्ड। उसके बाद इसको ऑन करते हैं, इसका कलर जो है सो आपको रेड या जो भी कलर देना है बैकग्राउंड में वो सिलेक्ट कर लेना है। इसे अमाउंट 5 ही रहेगा। उसके बाद यहाँ पे प्रोग्रेस में आपको चेंज करना है। फर्स्ट यहाँ पे स्टार्टिंग में कर लेंगे 5000 पे एक की लगाएंगे यहाँ पे और इसके लास्ट में चलेंगे और इसको 6000 कर लेंगे। थोड़ा मोबाइल लैग कर सकता है, ऐसे 600 ही रह गया, देख सकते हो लैग करता है बहुत, तो यहाँ पे छः सौ छः हज़ार कर लेना है। उसके बाद नीचे जाओगे, एवोल्यूशन जो है जैसा वैसा छोड़ देना, स्केल जैसा वैसा छोड़ देना, लेमिनेंस जैसा वैसा छोड़ देना, बाकी सब यहाँ छोड़ के जैसा वैसा छोड़ देना। उसके बाद जब इतना हो जाता है, अब आपको क्या करना है, एक लास्ट, लास्ट नहीं और भी इफेक्ट है, अगला जो इफेक्ट है सो अरोरा करके है, तो यहाँ पे सर्च में ही सर्च करते हैं, A U R O R R R R नहीं, A A U R O R A, इस प्रकार से अरोरा, इसको सिलेक्ट करना है, प्लस करना है स्टैंडर्ड। उसके बाद इसको ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद एवोल्यूशन को डेढ़ सौ कर लेना है ऐसे करके। उसके बाद नीचे जाओगे तो पार्टिकल इसको जीरो कर लेंगे। उसके बाद नीचे जाओगे ऑफसेट इसको 125 करेंगे, तो यहाँ से 125। उसके बाद नीचे जाओगे स्केल 100, ये 100 100 100 सब रखना है। रोटेट में जीरो रखना है, इसको ऑन रखना है। उसके बाद इसको स्क्रीन कर लेना है। इतना कर लेते हैं, उसके बाद ऑफ करेंगे। अब आई का जो इफेक्ट है सो ऐड इफेक्ट में गॉसियन ब्लर देना है, ब्लर में देखने को मिलेगा, ये सब देख सकते हो नया नया इफेक्ट बहुत सारा इसमें है। तो गॉसियन ब्लर यहाँ है और गॉसियन ब्लर प्लस है, ये नहीं देना है, ये वाला देना है। तो इसको ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद इसका जो साइज़ है वो zero point one zero zero रख लेना है, zero point one zero zero okay. जब इतना हो जाए इसको ऑफ करेंगे। अब आपको क्या करना है, सो यहाँ पे इफेक्ट देना है। ऐड इफेक्ट में कलर एंड लाइट में देखने को मिलेगा एक्सपोजर एंड गामा, इसको सिलेक्ट करेंगे और प्लस करेंगे स्टैंडर्ड। उसके बाद इसको ऑन करते हैं, इसको कर लेंगे zero point four zero, zero point four zero okay. उसके बाद गामा को कर लेंगे one point one point zero four five okay. जब इतना कर लेते हो आपका ये एनिमेशन तो कंप्लीट हो गया, लेकिन उस तरह से लाइटिंग नहीं आ रही। आप देख रहे हो कि वैसा नहीं आ रहा, हमें चाहिए वैसा, तो इसके लिए इस पर हमें सीसी लगाना है। तो सीसी के लिए क्या करना होगा, सीसी ऐड करने के लिए सबसे पहले प्लस पे टैप करना है, रेक्टेंगल सेलेक्ट करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको फिल कंपोजिशन एरिया कर लेना है और पूरा लिरिक्स लिखने के बाद जहाँ तक होगा वहाँ तक इसे रख सकते हो। अभी मैं इतना ही रख रहा हूँ क्योंकि यहाँ तक लिरिक्स है, तो यहाँ पर रख लेते हो। उसके बाद अब आपको क्या करना है, इसमें इफेक्ट जो ऐड करना है, सो सबसे पहले आपको इफेक्ट में जाना है, ऐड इफेक्ट में अदर में देखने को मिलेगा कॉपी बैकग्राउंड करके ये रहा, इसको सिलेक्ट कर लेना है, प्लस कर देना है स्टैंडर्ड। जब इतना कर लेते हो इसको ऑफ करेंगे। अब जो आगे का इफेक्ट है सो ऐड इफेक्ट में देखने को मिलेगा ड्राइंग एंड एज में एज ग्लो, इसको सिलेक्ट करना है, प्लस करना है स्टैंडर्ड। उसके बाद इसको ऑन करते इसका जो साइज है दस कर लेंगे और दस करने के बाद ओके करेंगे। यहाँ पे थ्रेशोल्ड को ज़ीरो पॉइंट नाइन सेवन कर लेना है, ज़ीरो पॉइंट नाइन सेवन, उसके बाद ओके। उसके बाद नीचे जाओगे तो ब्लर में यहाँ पे zero point zero seven, speed को कर लेना है, यहाँ से कम करना है और कम करके ज़ीरो पॉइंट फोर सिक्स रखना है ऐसे। और उसके बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद कलर इसको ब्लैक कर लेंगे। ब्लैक करने के बाद ये जो ब्लैक है इसको सॉरी ब्लेंड है इसको कर लेंगे थर्टी एट परसेंट ओके। उसके बाद यहाँ पे गामा है इसको कर लेंगे one point four eight five, four eight five okay. नीचे ब्राइटनेस है जीरो रखिएगा, ये ब्लैक ब्लैक, उसके बाद जीरो। जब इतना हो जाता है ऑफ करेंगे और आई का जो इफेक्ट है सो ऐड करना है। कलर एंड लाइट में देखने को मिलेगा सेचुरेशन, जो कि ये रहा, इसको सिलेक्ट करना है, प्लस करना है। उसके बाद इसको ऑन करेंगे, इसके साइज़ को यहाँ पे तेईस कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे वाइब्रेंस एक ही रखिएगा। जब इतना हो जाता है, अभी भी सही से नहीं आ रहा, फिर से प्लस पे टैप करके रेक्टेंगल सेलेक्ट करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको फिल कंपोजिशन एरिया, इसको भी यहीं तक रख रहे हैं तो कट कर देते हैं। उसके बाद इसमें एक इफेक्ट ऐड करना है। इफेक्ट पहले ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे आते हैं, यहाँ पे लाइटन में इसको लाइनियर डॉट्स कर लेना है, इस प्रकार से हो जाए। अब आपको इसको ऑफ करना है। उसके बाद यहाँ पे जो इफेक्ट ऐड करना है, जो कि ऐड इफेक्ट में कॉपी बैकग्राउंड जो अभी हमने सेलेक्ट किया था उसी को सिलेक्ट कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा और पूरा परफेक्ट बन जाता है। तो ऐसे करके बना सकते हो। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।